Good morning everyone, welcome to civil services study practice set number ये 262 है। UPPSC PCS के लिए टेस्ट सीरीज चल रही है। इस टेस्ट सीरीज की Playlist बना रखी है, वहाँ पर आप टेस्ट नंबर वन से लेकर दो सौ बासठ तक पहुँच सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन है, निम्नलिखित में से किन संरक्षित क्षेत्रों में, अभ्यारण्यों में या राष्ट्रीय उद्यानों में एक सींग वाला गैंडा पाया जाता है? राजीव गांधी औरंग नेशनल पार्क में, कांजीरंगा नेशनल पार्क में, मानस में या फिर पोबितोरा वन्यजीव अभ्यारण्य में एक सींग वाला गैंडा। देखिए पूरे विश्व में एक सींग वाला गैंडा जो है भारत में है, और भारत के अलावा अंतिम जो आबादी रहती है इसकी वो नेपाल में रहती है। तो भारत में असम में है ये, असम के राजीव गांधी औरंग नेशनल पार्क में, कांजीरंगा नेशनल पार्क में भी, मानस नेशनल पार्क में भी और पोबितोरा वन्यजीव अभ्यारण्य में भी। तो चारों के चारों में डी है इसका आंसर। पूरे एशिया की बात करें तो पूरे एशिया में राइनो यानी गैंडों की तीन प्रजातियां पाई जाती हैं, एक सींग वाला गैंडा, जावा गैंडा और सुमात्रन गैंडा। भारत में केवल एक सींग वाला गैंडा पाया जाता है। एक सींग वाला गैंडा यानी भारतीय गैंडा राइनो प्रजातियों में सबसे बड़ा गैंडा है और इस गैंडे की पहचान एकल काले सींग और त्वचा के सिलवटों के साथ भूरे भूरे रंग से होती है और यह मुख्य रूप से घास, पत्तियों, झाड़ियों और पेड़ों की शाखाओं, फल तथा जलीय पौधों की चराई करते हैं। आवास की बात करें तो यह प्रजाति इंडो नेपाल तराई क्षेत्र, उत्तर पश्चिम बंगाल और असम तक सीमित है और भारत में गैंडे मुख्य रूप से असम में, पश्चिम बंगाल में और उत्तर प्रदेश में पाए जाते हैं। असम में चार संरक्षित क्षेत्रों पोबितोरा वन्यजीव अभ्यारण्य, Rajiv Gandhi Orang national park, Kaziranga national park और मानस नेशनल पार्क में 2640 गैंडे हैं और इनमें से अकेले 2400 गैंडे कांजीरंगा नेशनल पार्क में हैं केवल, ठीक है, जो कि टाइगर रिजर्व भी है। और आईयूसीएन की रेड लिस्ट में जो गैंडा है ये एक सींग वाला, वो सुबेद है यानी वुलनरेबल है। इस प्रश्न का उत्तर दीजिए तो निम्नलिखित में से कौन सा राष्ट्रीय उद्यान असम में स्थित नहीं है? डिब्रू सैखोवा राष्ट्रीय उद्यान, नामेरी, बांदीपुर और देहिंग पटकई नेशनल पार्क। डिब्रू सैखोवा है असम में, नामेरी भी है असम में, देहिंग पटकई भी है, बांदीपुर कर्नाटक में है। तो ये असम के राष्ट्रीय उद्यान या नेशनल पार्क हैं डिब्रू सैखोवा, मानस, नामेरी, पोबितोरा, राजीव गांधी औरंग नेशनल पार्क और देहिंग पटकई नेशनल पार्क। बांदीपुर नहीं है क्योंकि बांदीपुर कर्नाटक में है।
तीसरा प्रश्न, जापानी इंसेफेलाइटिस से रिलेटेड कौन सा स्टेटमेंट गलत है? जापानी इंसेफेलाइटिस एक वायरल संक्रमण है। यह रोग क्यूलेक्स प्रजाति के संक्रमित मच्छर, मच्छरों के काटने से मनुष्यों में फैलता है और हाल ही में जापानी इंसेफेलाइटिस के रोगियों के लिए एंटीवायरल उपचार तैयार किया गया है। उपरोक्त में से कोई भी नहीं। मतलब अगर ये तीनों के तीनों स्टेटमेंट करेक्ट हैं तो आंसर डी देना होगा, क्योंकि इनकरेक्ट स्टेटमेंट यहाँ पूछ रहा है। निम्नलिखित में से कौन सा स्टेटमेंट इनकरेक्ट है जापानी इंसेफेलाइटिस से संबंधित? तो पहला करेक्ट है, दूसरा करेक्ट है, ये सी वाला गलत है, क्योंकि अभी तक जापानी इंसेफेलाइटिस के रोगियों के लिए कोई भी एंटीवायरल उपचार उपलब्ध नहीं है। तो आंसर हो जाएगा सी। देखिए, जापानी इंसेफेलाइटिस एक वायरल संक्रमण है जो मस्तिष्क में जलन पैदा करता है, ठीक है, और यह है फ्लेवी वायरस के कारण होने वाली एक बीमारी है जो डेंगू, पीला बुखार और वेस्ट नाइल वायरस के समान जीनस से संबंधित है। और जापानी इंसेफेलाइटिस वायरस भारत में एक्यूट इंसेफेलाइटिस सिंड्रोम का एक प्रमुख कारण है। यह रोग क्यूलेस, क्यूलेक्स प्रजाति के संक्रमित मच्छरों के काटने से मनुष्यों में फैलता है और ये मच्छर मुख्य रूप से धान के खेतों और जलीय वनस्पतियों से भरपूर बड़े जल निकायों में प्रजनन करते हैं। जापानी इंसेफेलाइटिस के रोगियों के लिए कोई एंटीवायरल उपचार उपलब्ध नहीं है, तो सी वाला स्टेटमेंट इनकरेक्ट है। एक अभ्यास है ला पैरास अभ्यास 2023, निम्नलिखित में से कौन सा देश शामिल है इसमें? ला पैरास में ऑस्ट्रेलिया शामिल है, भारत शामिल है, फ्रांस शामिल है, ठीक है, फ्रांस भारत शामिल है, सभी हैं ला पैरास में। इसके अलावा यूएस भी इसमें शामिल है, जापान भी इसमें शामिल है। तो बहुपक्षीय अभ्यास है ये ला पैरास। इसका तीसरा संस्करण तेरह से चौदह मार्च दो हज़ार तेईस तक हिंद महासागर क्षेत्र में आयोजित किया गया और इस संस्करण में रॉयल ऑस्ट्रेलियाई नौसेना, फ्रांसीसी नौसेना, भारतीय नौसेना और जापानी maritime self defence force, royal navy और यूनाइटेड स्टेट्स नेवी के कर्मियों, जहाज़ों और इंटीग्रल, इंटीग्रल हेलीकॉप्टरों की भागीदारी रही। ठीक है, तो बहुपक्षीय है, ऑस्ट्रेलिया भी इसमें, फ्रांस भी इसमें, भारत भी, जापान भी और यूएसए भी इसमें। और यह एक द्विवार्षिक युद्धाभ्यास है लॉ पैरास, जो कि फ्रांसीसी नौसेना द्वारा आयोजित किया जाता है और बाकी ये सब इसमें शामिल हो गए। ये नंबर इस पर कॉल या व्हाट्सअप करके आप फुल टेस्ट सीरीज प्राप्त कर सकते हैं UPPCS की। सभी को पता होगा इसका आंसर। हाल ही में पचानवे ऑस्कर में किस गीत को मोशन पिक्चर श्रेणी में सर्वश्रेष्ठ मूल गीत के लिए अकादमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो ट्रिपल आर का नाटू नाटू है ये, ऑप्शन नंबर ए है इसका आंसर। तो हाल ही में पचानवे ऑस्कर में नाटू नाटू को मोशन पिक्चर श्रेणी में सर्वश्रेष्ठ मूल गीत के लिए अकादमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया और इसी पचानवे ऑस्कर अवार्ड में द एलिफेंट विस्पर्स ने सर्वश्रेष्ठ वृत्तचित्र लघु फिल्म का पुरस्कार भी जीता है, इसको भी याद रखिएगा।
देखिए, पश्चिमी घाट की लंबाई 1600 किलोमीटर है। निम्नलिखित में से कौन से राज्य हैं जो पश्चिमी घाट या वेस्टर्न घाट में शामिल हैं? यूपीएससी सिविल सेवा ने वर्ष 2013 से अगर 20 तक देखें तो दो बार प्रश्न किया वेस्टर्न घाट से कि किन किन राज्यों में ये फैला है। ठीक है, तो पश्चिमी घाट जो है पश्चिम के गुजरात से लेकर नीचे तक काउंट करते आओगे तो तमिलनाडु तक फैला है। तो तमिलनाडु, कर्नाटक, केरल, गोवा, महाराष्ट्र सभी हैं ये। डी है इसका आंसर। देखिए, पश्चिमी घाट कुल एक लाख साठ हज़ार किलोमीटर के साथ कर्नाटक, गोवा, महाराष्ट्र, गुजरात, केरल और तमिलनाडु क्षेत्रों में फैला है। कुछ प्रिंटिंग मिस्टेक है क्या? सोलह सौ किलोमीटर है, ठीक है। कर्नाटक, गोवा, तमिल, महाराष्ट्र, गुजरात, केरल और तमिलनाडु में। और यह यूनेस्को की विश्व धरोहर है जो दुनिया में जैविक विविधता के आठ हॉट स्पॉटों में से एक है। देखिए, क्षेत्रफल दिया है ना, क्षेत्रफल तो सही है, वर्ग किलोमीटर यहाँ लगाना था। क्वेश्चन नंबर सेवन पर आ जाइए। इब्सा, इब्सा फोरम में निम्नलिखित में से कौन सा जो है सही सुमेलित नहीं है, कौन सा शामिल नहीं है, कौन सा देश? इब्सा में भारत है, ब्राज़ील है, दक्षिण अफ्रीका है, ऑस्ट्रेलिया नहीं है। देखिए, जिनेवा स्थित डिप्लो फाउंडेशन के अनुसार भारत, ब्राज़ील और दक्षिण अफ्रीका ने मिलकर त्रिपक्षीय इब्सा फोरम का गठन किया, जो डिजिटल गवर्नेंस में सुधार की प्रक्रिया में प्रमुख भूमिका निभा सकते हैं। तो इब्सा में भारत है, ब्राज़ील है, दक्षिण अफ्रीका है। ऐसे प्रश्न भी एग्जाम में पूछ लेते हैं। क्वेश्चन नंबर एट पर आ जाइए। संयुक्त सैन्य अभ्यास फ्रिंजेक्स 2023 के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पिछले तीन टेस्ट में हमने फ्रिंजेक्स पर सवाल बनाए। फ्रिंजेक्स पहला स्टेटमेंट भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच है, गोवा में संपन्न हुआ। इनकरेक्ट स्टेटमेंट खोजना है। देखिए, फ्रिंजेक्स मतलब एफ आर फ्रांस और I N India, तो फ्रांस और इंडिया के बीच है, पहला वाला इनकरेक्ट है। और केरल में ये संपन्न हुआ तो दोनों के दोनों इनकरेक्ट हैं, तो सी है इसका आंसर। तो हाल ही में फ्रांस और भारत के बीच संयुक्त सैन्य अभ्यास फ्रिंजेक्स केरल में संपन्न हुआ। फ्रिंजेक्स की थीम विवादित पर्या विवादित वातावरण में मानवीय सहायता के लिए आपदा राहत अभियान थी। और भारत और फ्रांस के बीच वरुण भी है जो कि एक नौसैनिक अभ्यास है, गरुण भी है जो एक वायु सेना अभ्यास है, शक्ति भी है जो एक सेना अभ्यास है मतलब मिलिट्री, और डेजर्ट नाइट ट्वेंटी वन भी है जो एक वायु अभ्यास है। ये सब भारत और फ्रांस के बीच है।
गिद्ध के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? यह मरे हुए जीव खाने वाले पक्षियों की बाईस प्रजातियों में से एक है गिद्ध। और भारत गिद्धों की नौ प्रजातियों का निवास स्थान है और हाल ही में पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय ने देशों में गिद्धों के संरक्षण के लिए एक गिद्ध कार्य योजना 2020 से 25 की शुरू योजना जो है शुरू की है। बिल्कुल ये तीनों के तीनों स्टेटमेंट सही हैं, वल्चर गिद्ध से संबंधित। तो गिद्ध जो है बड़े मरे हुए जीव खाने वाले पक्षियों की बाईस प्रजातियों में से एक है, जो मुख्य रूप से उष्णकटिबंधीय और उपोष्णकटिबंधीय क्षेत्रों में पाया जाता है, पाई जाती है। देखिए, ये प्रकृति के अवशिष्ट संग्राहक के रूप में एक महत्वपूर्ण काम करते हैं और पर्यावरण को अपशिष्ट से मुक्त रखने में मदद करते हैं और वन्य जीवों की बीमारियों को नियंत्रण नियंत्रण में रखने में जो है गिद्ध महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। गिद्धों की नौ प्रजातियाँ, भारत में गिद्धों की नौ प्रजातियाँ या भारत गिद्धों की नौ प्रजातियों का निवास स्थान है। ये प्रजातियाँ कौन कौन सी हैं? Oriental white backed, long billed, slender billed, Himalayan, red headed, Egyptian, bearded, cinereous और यूरेशियन ग्रिफान। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ। ओरिएंटल वाइट बैक्ड ये पूरा एक है। दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ और नौ हो गए। ठीक है, इन नौ प्रजातियों में से अधिकांश पर विलुप्त होने का खतरा मंडरा रहा है। विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस कब मनाया जाता है? पंद्रह मार्च को मनाया जाता है, बी है इसका आंसर। देखिए, उपभोक्ता मामले विभाग द्वारा पंद्रह मार्च को विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस मनाया जाता है और वर्ष 2023 के लिए विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस का विषय थीम क्या है? हरित ऊर्जा संकरण के माध्यम से उपभोक्ताओं को सशक्त बनाना और ये अधिक स्थायी और उपभोक्ता अनुकूल परिस्थिति पारिस्थितिकी निर्माण की दिशा में एक कदम है और भारत में हर साल 24 दिसंबर को राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस के रूप में मनाते हैं। तो विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस 15 मार्च और राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस 24 दिसंबर। बोल्ड कुरुक्षेत्र अभ्यास किन दो देशों के बीच आयोजित किया जाता है? बोल्ड कुरुक्षेत्र यह है भारत और सिंगापुर के बीच, ऑप्शन नंबर सी है इसका आंसर। तो सिंगापुर की सेना और भारत की सेना ने जो है भारत के जोधपुर सैन्य स्टेशन में द्विपक्षीय शस्त्राभ्यास बोल्ड कुरुक्षेत्र के तेरहवें संस्करण की मेजबानी की या उसमें भाग लिया और यह अभ्यास पहली बार वर्ष 2005 में आयोजित किया गया था। बोल्ड कुरुक्षेत्र भारत सिंगापुर के बीच है। सुप्रीम कोर्ट ने एक निर्णय दिया है, भोपाल गैस त्रासदी की एक याचिका जो है लंबित थी। तो भोपाल गैस त्रासदी हुई कब थी ये बताना है आपको। ये हुई थी तीन दिसंबर को।
तीन दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी को। तो हाल ही में भारत के सर्वोच्च न्यायालय ने वर्ष उन्नीस सौ चौरासी में भोपाल में हुई गैस त्रासदी के पीड़ितों के लिए यूनियन कार्बाइड कंपनी से अधिक मुआवजे की मांग वाली केंद्र की उपचारात्मक याचिका को खारिज कर दिया है। ठीक है, तीन दिसंबर उन्नीस सौ नवासी को भोपाल में यूनियन कार्बाइड लिमिटेड से अत्यधिक खतरनाक और विषाक्त गैस का रिसाव हो गया था और बहुत पूछते हैं इस गैस का नाम। ठीक है, मिसाइल आइसोसाइनेट एमआईसी का रिसाव हुआ था और पाँच हज़ार दो सौ पचानवे लोगों की मृत्यु हो गई थी, लगभग पाँच लाख अड़सठ हज़ार दो सौ बयानवे लोग घायल हुए थे इसमें। ठीक है, संपत्ति का नुकसान हुआ, पशुधन का नुकसान हुआ। क्वेश्चन नंबर थर्टीन पर आ जाइए, गरीबी उन्मूलन हेतु बीस सूत्री कार्यक्रम किस पंचवर्षीय योजना के दौरान लाया गया? ये उसी पंचवर्षीय योजना के दौरान लाया गया जिसमें गरीबी हटाओ लाया गया। तो ये हो गई पांचवी पंचवर्षीय योजना डी। तो पांचवी पंचवर्षीय योजना 1974 से 79 के दौरान गरीबी उन्मूलन तथा आत्मनिर्भरता पर बल दिया गया और इसी योजना के तहत जुलाई 1975 में 20 सूत्री कार्यक्रम की शुरुआत की गई, जिसका मूल उद्देश्य लोगों, विशेषकर गरीबी रेखा से नीचे रह रहे लोगों के जीवन स्तर में सुधार लाना था। देखिए, इस योजना को वर्ष उन्नीस सौ बयासी में, छियासी में, 2006 में जो है रीस्ट्रक्चर किया गया और वर्तमान में जो है बीस सूत्री कार्यक्रम 2006 लागू है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन पर आ जाइए, सिंथन टॉप दर्रा ये फरवरी 2023 में खोला गया था कई समय के बाद। आपको बताना है कि किन दो स्थानों को आपस में जोड़ता है ये सिंथन टॉप दर्रा। ये जोड़ता है चिनाब घाटी को कश्मीर से, डी है इसका आंसर। तो सिंथन टॉप दर्रा एक ऊँचा पहाड़ी दर्रा है जो जम्मू कश्मीर के अनंतनाग जिले में ब्रेक घाटी और किश्तवाड़ के मध्य स्थित है। यह दर्रा कश्मीर और चिनाब घाटी को जोड़ता है और जम्मू कश्मीर में ऑफ बीट पर्यटन कर्तव्य को बढ़ावा देने के लिए फरवरी 2023 में पहली बार सिंथन टॉप दर्रा खोला गया, पहली बार खोला गया है। अट्टुकल पोंगल पे हमने कल या परसों के टेस्ट में भी चर्चा की थी। अट्टुकल पोंगल उत्सव जो कि विश्व में महिलाओं का सबसे बड़ा धार्मिक महोत्सव माना जाता है और दस दिनों तक ये उत्सव चलता है। ठीक है, इसका मुख्य आकर्षण रहता है इसका नौवां दिन। तो करेक्ट है पहला स्टेटमेंट और ये केरल का है, केरल राज्य में आयोजित किया जाता है। तो दूसरा वाला गलत है, केवल पहला वाला सही है। तो अट्टुकल पोंगल विश्व में महिलाओं का सबसे बड़ा धार्मिक उत्सव माना जाता है, जिसका आयोजन केरल के तिरुवनंतपुरम में होता है और इस उत्सव में अट्टुकल भगवती मंदिर के देवता को चावल से बनी पोंगल नामक मिठाई चढ़ाई जाती है। ठीक है, इस मंदिर का मुख्य आकर्षण नौवें दिन चढ़ाई जाने वाली सामूहिक भेंट होती है। दस दिनों तक ये उत्सव चलता है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन पर आ जाइए, ये है हिस्ट्री का प्रश्न, श्वेत विद्रोह के समय बंगाल का गवर्नर जनरल कौन था?
बंगाल का गवर्नर जनरल कौन था? लॉर्ड क्लाइव था। देखिए, बंगाल के गवर्नर लॉर्ड क्लाइव द्वारा बंगाल के सैनिकों को मिलने वाला दोहरा भत्ता बंद कर दिया गया था और 1766 में यह भत्ता बंगाल एवं बिहार की सीमा से बाहर कार्य करने वाले सैनिकों को ही दिया जाने लगा, जिससे मुंगेर तथा इलाहाबाद स्थित श्वेत अधिकारियों ने इस आज्ञा का विरोध किया था, जिसे श्वेत विद्रोह कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर सत्रह पर आ जाइए। वर्ष 1921 में समाचार पत्र संबंधी कानूनों की समीक्षा के उद्देश्य से बनाए गए प्रेस कमेटी के अध्यक्ष कौन थे? इन सभी टेस्ट का फुल टेस्ट सीरीज पीडीएफ भी प्राप्त कर सकते हो। ये नंबर इस पर कॉल या व्हाट्सअप करके पेड ग्रुप को ज्वाइन करके। इस प्रश्न का उत्तर है option number D, Tej Bahadur Sapru. देखिए, प्रथम विश्व युद्ध के दौरान सरकार द्वारा भारत सुरक्षा अधिनियम को लागू कर राजनीतिक आंदोलन एवं स्वतंत्रता आंदोलन को निषेध कर दिया गया और समाचार पत्र संबंधी कानूनों की समीक्षा के उद्देश्य से 1921 में प्रेस कमेटी बनाई गई थी, जिसके अध्यक्ष थे सर तेज बहादुर सप्रू और इनकी सिफारिशों के आधार पर 1908 में और 1910 में प्रेस अधिनियम रद्द कर दिए गए थे। क्वेश्चन नंबर 18 पर आ जाइए। निम्नलिखित में से कौन सी अंतरिक्ष एजेंसी जूस मिशन लॉन्च करने की योजना बना रही है? जूस मिशन जो कि बृहस्पति यानी जुपिटर का मिशन है, ये है यूरोपीय space agency, option number D. तो यूरोपीय स्पेस एजेंसी, एरियन स्पेस और एयरवेस मिलकर 2023 में फ्रेंच गुयाना से एक मिशन लॉन्च करने जा रहे हैं। एरियन फाइव रॉकेट के जरिए यूरोपीय space agency Jupiter icy moons explorer launch करेंगे और यह अंतरिक्ष यान जो है बृहस्पति ग्रह के चंद्रमा के लिए आठ साल की कठिन यात्रा करेगा और जूस सैटेलाइट बृहस्पति और इसके तीन बड़े महासागर वाले चंद्रमाओं कैलिस्टो, गैनीमीड और यूरोपा के करीब से गुजरेगा और बृहस्पति की जांच करने के अलावा यह इनके चंद्रमाओं पर जीवन होने की संभावना का भी पता लगाएगा। ठीक है, अगर पूछ ले प्रश्न कैलिस्टो, गैनीमीड और यूरोपा किसके चंद्रमा हैं, किसके उपग्रह हैं, तो बृहस्पति ग्रह के। और जूस मिशन किसका? यूरोपीय स्पेस एजेंसी का। क्वेश्चन नंबर 19 पर आ जाइए। रोंगाली बिहू, बोहांग बिहू, काटी बिहू निम्नलिखित में से किस राज्य के प्रसिद्ध उत्सव हैं? बिहू तो पता ही होगा सभी को, असम का है ये, तो ये इनकी सब कैटेगरी होगी, तो असम का हो गया, बी है इसका आंसर, ल्यूसेंट में भी है तो। तो बोहांग बिहू भारत और उत्तर पूर्वी राज्यों में मनाया जाने वाला एक प्रसिद्ध त्यौहार है। इसे रोंगाली बिहू या हत बिहू भी कहते हैं। देखिए, यह असमी नववर्ष की शुरुआत का प्रतीक है और आमतौर पर यह जो त्यौहार है वो तेरह से चौदह अप्रैल को पड़ता है, जो फसल कटाई के समय को दर्शाता है। हर साल बिहू पर्व साल में तीन बार मनाया जाता है, बोहांग बिहू, महा माघ बिहू और साल के अंत में काटी बिहू। जो माघ बिहू है वो जनवरी में और जो काटी बिहू है वो हर साल अक्टूबर में मनाया जाता है। ये सारे उत्सव फसल पकने और तैयार होने की खुशी में मनाए जाते हैं। बीसवां प्रश्न, अंतिम प्रश्न, प्रोजेक्ट एलिफेंट से रिलेटेड कौन सा स्टेटमेंट सही है? भारत ने उन्नीस सौ इक्यानवे बानवे में केंद्र प्रायोजित योजना के रूप में प्रोजेक्ट एलिफेंट की शुरुआत की थी। इसके तहत राज्य को केवल वित्तीय सहायता दी जाती है। ये केवल वाले स्टेटमेंट गलत नहीं होते हैं, ठीक है, गलत है ये भी। केवल वित्तीय सहायता, वित्तीय सहायता के अलावा हाथियों का संरक्षण भी है, उनके आवासों का संरक्षण है, उनका पुनर्वास करना है। और क्यों पूछा गया है प्रश्न? क्योंकि हाल ही में प्रोजेक्ट टाइगर ने तीस साल पूरे कर लिए हैं अपने, और इस के उपलक्ष्य में भारत के राष्ट्रपति ने असम में कांजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान और टाइगर रिजर्व में आयोजित गज उत्सव हुआ था, वहाँ पर उसमें भाग लिया। और भारत ने उन्नीस सौ इक्यानवे बानवे में केंद्र प्रायोजित योजना के रूप में प्रोजेक्ट एलिफेंट की शुरुआत की थी। इस योजना का उद्देश्य क्या है? भारत में हाथियों को, हाथियों के, उनके आवासों के और गलियारों की रक्षा करना, मानव हाथी संघर्ष को रोकना, पालतू हाथियों के कल्याण को सुनिश्चित करना और क्या क्या करना। इसके तहत परियोजनाओं के लक्ष्यों को हासिल करने के लिए राज्यों को वित्त सहायता और तकनीकी दोनों तरह की सहायता दी जाती है, इसलिए गलत है सेकंड वाला स्टेटमेंट। और इस परियोजना के अंतर्गत अस्सी हज़ार सात सौ सतहत्तर वर्ग किलोमीटर में फैले तैंतीस हाथी रिजर्व को अधिसूचित किया गया, तो दूसरा स्टेटमेंट सही नहीं है। तो ट्वेंटी प्रश्न थे इंपॉर्टेंट, इनकी प्रैक्टिस कर लीजिएगा और एक्सप्लेनेशन को पीडीएफ से अच्छे से पढ़िएगा। फुल टेस्ट सीरीज़ के लिए ये नंबर है, इस पर कॉल या व्हाट्सअप करके सब्सक्राइब रखिएगा Civil Services Study चैनल को। हर दिन प्रैक्टिस करते रहिए। धन्यवाद।